Hello student, University News में आपका स्वागत है। अगर आप PhD करना चाहते हैं तो ये प्लेटफॉर्म आपके लिए है, क्योंकि मैं PhD से रिलेटेड अपडेट लेके आते रहता हूँ। जैसे मैंने फ़िलहाल में कई यूनिवर्सिटियों के PhD के Notification पर मैंने फुल टाइम वीडियो बनाया है। तो अगर आप PhD करना चाहते हैं तो आप यहाँ से हर अपडेट आपको मिलता रहेगा। यहाँ पे सेंट्रल यूनिवर्सिटी, स्टेट यूनिवर्सिटी और जो भी नेशनल इंपॉर्टेंस की संस्थान है, मैं उस पर PhD के से रिलेटेड अपडेट लेके आता रहता हूँ। तो अगर PhD आपका अगर करना चाहते हैं तो आप University News को सब्सक्राइब कर लें ज़रूर और शेयर करें और साथ में बेल आइकन भी दबा दें ताकि कोई भी Notification हो आपको तुरंत मिले। तो चलिए चलते हैं new notification पर और दिखाते हैं आपको पूरा डिटेल्स। अपने वादे के अनुसार एक नए Notification के साथ आपके सामने हाजिर हैं। यह एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी है GGU, जहाँ पर PhD का Notification जारी हुआ है। यहाँ पर B, B V R rate जो होता है विश्वविद्यालय रेट एग्जामटेड Category में हुआ है और यहाँ पे जो सीट है लगभग 320 सीटें हैं। लास्ट डेट यहाँ पे तीस, तेईस अप्रैल है। तो बता दें कि ये जो Notification जारी हुआ है, जो यूजीसी का न्यू गाइडलाइंस आया है उसके अनुसार हुआ है। यहाँ पे PhD जो रेट के द्वारा नहीं होगा, यहाँ पे एग्जेम्प्टेड Category द्वारा होगा आपका एडमिशन यहाँ पे। तो अगर आपके पास नेट जेआरएफ है तो अभी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए इसको पूरा डिटेल्स में बताते हैं ये क्या क्या Notification है। तो यूजीसी का नया गाइडलाइंस अब लागू हो गया है, लगभग सभी यूनिवर्सिटियाँ इसको फॉलो करने लगी हैं। तो Notification पे चलते हैं और दिखाते हैं आपको पूरा डिटेल्स। जो ये सेंट्रल यूनिवर्सिटी है इसका नाम है गुरु घासीदास विश्वविद्यालय, Bilaspur में है। ये एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी है। ये आपको यहाँ पर लिख दिया 2009 के अनुसार ये सेंट्रल यूनिवर्सिटी का दर्जा मिला है। पहले ये स्टेट यूनिवर्सिटी थी, जहाँ पे ये देखिए निकला हुआ है through direct mode under B V rate exempted category के तहत हुआ है यहाँ पे। और गुरु घासीदास जो विश्वविद्यालय है यहाँ पे ऑनलाइन एप्लीकेशन अप्लाई करने के डॉक्टर ऑफ फिलोसफी के लिए अप्लाई करने के मांग रहा है यहाँ पे। और इसके लिए जो पूरा दिया है यूजीसी के मिनिमम गाइडलाइंस के अनुसार यहाँ पे आपको ये एडमिशन होगा यहाँ पे। और इसके लिए आपको जो सब्जेक्ट में कम से कम मास्टर डिग्री होना चाहिए, आपको रिलेवेंट डिसिप्लिन में आपको मार्क, मा, मास्टर पीजी डिग्री होना चाहिए, तब यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे जो नोटिस जो दिया है, admission to interested student to working professional होगा, are allowed to through the admission notice submission of the apply for V rate exempted category द्वारा। देखिए पूरा रेड लाइन में लिख दिया है ताकि आपको समझ में आ जाए, कोई प्रॉब्लम क्रिएट ना हो। डिसिप्लिन अवेलेबल द यहाँ पे अवेलेबल है, किन किन डिसिप्लिन में है और कितना सीट है वो भी आपको हम बता देते हैं यहाँ पे।
ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। तो देख लीजिए यहाँ पे, यहाँ पे देखिए डिपार्टमेंट स्कूल है यहाँ पे, और डिपार्टमेंट है, नेम ऑफ डिपार्टमेंट है, और रिजर्वेशन है, और टोटल सीट है, और ई डब्ल्यू एस का भी सीट दिया हुआ है। तो मैं आपको सिर्फ टोटल सीट और सब्जेक्ट बताऊंगा, डिपार्टमेंट बताऊंगा और टोटल सीट बताऊंगा। अगर आपको कैटेगरीज वाइज देखना है तो आप खुद इसको डिपार्टमेंट को पॉज करके देख सकते हैं। इसमें पहला जो डिपार्टमेंट है वो इंग्लिश है, जहाँ पे एक सीट निकला हुआ है। लाइब्रेरी साइंस में भी एक सीट निकला हुआ है यहाँ पे। और इसी तरह से इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन में भी आप अट्ठारह सीट है, और कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग में दस सीटें हैं, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में ग्यारह है, और केमिकल इंजीनियरिंग में चौबीस सीटें हैं। और इसी तरह से देख लीजिए सिविल इंजीनियरिंग में आपको चौदह सीटें हैं, मैकेनिकल इंजीनियरिंग में आपको ग्यारह सीटें हैं, इंडस्ट्रियल इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन इंजीनियरिंग में सात सीटें हैं यहाँ पे, एंथ्रोपोलॉजी ट्राइबल डेवलपमेंट में एक सीटें हैं। और बोटनी में आपको देख लीजिएगा, यहाँ पे बोटनी में जो आपका सीट है यहाँ पे पाँच सीटें हैं, जूलॉजी में पाँच सीटें हैं, और कॉमर्स में ग्यारह सीटें हैं, मैनेजमेंट में भी ग्यारह सीटें निकला हुआ है यहाँ पे। Computer science and information technology में आठ सीटें हैं यहाँ पे। और इसके अलावा आप देख सकते हैं यहाँ पे नेचुरल रिसोर्स सेंटर में है, स्कूल में है, तो forestry wild life and environmental science में दस सीटें हैं, और मैथमेटिक्स में इक्कीस सीटें निकला हुआ है। और इसी तरह यहाँ पे आप देख सकते हैं फार्मेसी में आपको बयालीस सीटें हैं, तो फार्मेसी में काफ़ी सीटें यहाँ पे निकला हुआ है, सबसे ज़्यादा फार्मेसी में है। केमिस्ट्री में आपको तीस सीटें निकला हुआ है। और इसी तरह से आप देख सकते हैं आगे जो है प्योर अप्लाइड फिजिक्स में आपको अड़तीस सीटें निकली है, पॉलिटिकल साइंस में दो है, सोशल वर्क में तीन है, एजुकेशन में आठ है, फिजिकल एजुकेशन में सात है। इसके अलावा देख लीजिए बायोटेक्नोलॉजी में निकला हुआ है यहाँ पे नौ सीटें हैं, rural technology and social development में चौदह सीटें हैं, फॉरेंसिक साइंस में दो सीटें हैं, लॉ में तीन है, और टोटल यहाँ पे तीन सौ बीस सीटें निकला हुआ है, और रिजर्वेशन का यहाँ पे फॉलो किया जा रहा है। तो देख लीजिए एडमिशन में ये हो गया आपको एडमिशन मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो हो, आ, इसमें बताने से पहले मैं बता दूं, एक नोट यहाँ पे देख लीजिए क्या दिया हुआ है यहाँ पे। तो admission to PhD program shall be subject subju subjected to available of the seat के अनुसार यूनिवर्सिटी के राइट रिजर्व है कि घटा सकती है, बढ़ा सकती है, कुछ भी कर सकती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये यूनिवर्सिटी के राइट में है। एडमिशन एलिजिबिलिटी जो आपको है, आपको जैसे बता दें कि पीजी डिग्री होना चाहिए, और वो भी आपको 55% मार्क्स के साथ टू इयर्स का होना चाहिए, आपका 55% मार्क्स होना चाहिए। अगर आप S C S T O B C candidate है तो आपको पाँच परसेंट का छूट मिलेगा, यहाँ पे आपको पाँच परसेंट का रिलैक्सेशन मिलेगा, यहाँ पे फिफ्टी परसेंट का रिलैक्सेशन मिलेगा।
ओबीसी कैंडिडेट को, एससी और एसटी के लिए। तो ये बात आपको याद रहना चाहिए। यहाँ पे एडमिशन लेना जा रहे हैं तो आपके मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपको पता होना चाहिए। और इसी के साथ देख लीजिए यहाँ पे आपके पास कोई होना चाहिए UGC NET, CSI, JRF, DBT और इंस्पायर फेलोशिप आपको हमारे पास होना चाहिए, नेट गेट और सीड होना चाहिए, तभी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। नेट होना चाहिए, नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट जो है यूजीसी के वो भी होना चाहिए। अगर आप वर्किंग वर्किंग प्रोफेशनल है, नॉन टीचिंग स्टाफ है और एकेडमिशियन है, ऑफिसर एक्सक्लूसिव है, साइंटिस्ट है, नॉन टीचिंग स्टाफ है, गवर्नमेंट जॉब कर रहे हैं, who are fulfil the eligibility criteria, तो आप यहाँ पर नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लाकर, आप यहाँ पर नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लाकर यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। अब बहुत स्टूडेंट पूछते हैं कि एज कितना होना चाहिए, तो यहाँ पे देख लीजिए एज दे दिया गया है आपको 22 साल से कम नहीं होना चाहिए, आपको अंडर 22 ईयर से कम नहीं होना चाहिए। एप्लीकेशन आपको भरना हुआ पहले एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया चेक कर लीजिए, देख लीजिए क्या है, उसके बाद फॉर्म अप्लाई कीजिए। और सबसे यदि बात की देखिए यहाँ पे इंस्ट्रक्शन दिया गया है, transcription in the English language में आपका होना चाहिए। और यहाँ पे इंग्लिश लैंग्वेज प्रोफेशनल देखिए यहाँ पे अगर आप PhD through part time mode of working professional है तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं फुलफिल के। उसका फॉर्मेट प्रिस्क्राइब्ड आपको देख लीजिएगा, एनेक्सर में दिया हुआ है, उसको बता दिया जाता है। और जो, जो VRET Exempted Category का जो सिलेक्शन होगा वो किस बेस पे होगा, वो कैलकुलेट होगा। देखिए आपके प्रोफेशनल इंटरव्यू जो वाइवा होगा वो 20 मार्क्स का होगा, रिसर्च प्रपोजल जो आपको प्रेजेंटेशन होगा 30 मार्क्स का होगा, और यूजीसी नेट जेआरएफ जो गेट है उसका वेटेज आपको दिया जाएगा, यहाँ पे 50% वेटेज दिया जाएगा, मैक्सिमम 50 मार्क्स मिलेगा। For candidate 50% marks are given on the base of academic background में है, तो आपको देखिए यहाँ पे टेंथ का भी मार्क्स यहाँ पर जोड़ा जाएगा और नंबर के अनुसार, और ट्वेल्व का भी नंबर के अनुसार आपको नंबर मिलेंगे, और पोस्ट ग्रेजुएशन का भी परसेंटेज के हिसाब से आपको यहाँ पर नंबर दिया जाएगा। जैसे बता दें कि अगर आपको 75% टेंथ में आया है तो आपको 2 नंबर मार्क्स मिलेंगे। इसी तरह से अगर आप पीजी में हैं तो अगर 75% मार्क्स है फॉर 15 मार्क्स और फॉर 75 टू 60 10 मार्क्स, इस तरह से मार्क्स आपको दिए जाएंगे, तो मिलेंगे आपको मार्क्स। और आगे क्या है देख लीजिए, और वेट Exempted Category के separate overall the preparing the 100 marks, जो पूरा टोटल 100 मार्क्स का होगा। शॉर्ट लिस्टिंग का डेट को चेक करके आपको दिया जाएगा। सेंटर एग्जामिनेशन सेंटर और डिपार्टमेंट के अनुसार आपको यहाँ पे भेज दिया जाएगा और उसके अनुसार आपको शॉर्टलिस्ट करके बुलाया जाएगा। डीआरसी की की मीटिंग में यह तय होगा। डिस्प्ले ऑन the website के University के वेबसाइट पर हो जाएगा, नोटिस बेस पर आप जाकर देख सकते हैं। उसके बाद course work, details of course work को आपको करना होगा। यहाँ पे PhD admission होने के बाद यूजीसी के नियमानुसार बारह क्रेडिट का होगा। तो ये एडमिशन के बाद कोर्स वर्क का ये पूरा है। पीएचडी स्कॉलरों को मिनिमम फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क आपको लाना चाहिए कोर्स वर्क में। और रिजर्वेशन आपको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अनुसार लागू होगा। इसके लिए आप अभी से सर्टिफिकेट बना लीजिए S C S T O B C के और मजिस्ट्रेट लेवल का सर्टिफिकेट बना के तब ले जाइए तो आपके लिए बेहतर रहेगा। यहाँ पे ये आपको मालूम होना चाहिए। जनरल इंस्ट्रक्शन को इसको सही से एक बार देख लीजिएगा, लेकिन और इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन उस तरह से नहीं है। और कोई मिनिमम मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मैं बता रहा हूँ यहाँ पे, और भी कोई जानकारी होगा मैं आपको ज़रूर दूंगा दूंगा। यहाँ पे इंटरव्यू होगा, रूल रेगुलेशन के अनुसार होगा। और देखिए इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको एक बता दें कि आपको यहाँ पे no T A D A D T A D A D A नहीं दिया जाएगा आपको यहाँ पे आने के लिए इंटरेस्ट टेस्ट और इंटरव्यू के लिए। और एप्लीकेशन डिजर्व आपको पंद्रह सौ रुपया दिल लगेंगे, यहाँ पे पंद्रह सौ रुपया आपको देना होगा, एक हज़ार पाँच सौ रुपये लगेंगे। और डेट आपको बता दें कि आपका जो डेट है यहाँ पे तो तीन मार्च से शुरू हो गया है और तेईस मार्च तक, तेईस अप्रैल तक चलेगा। चार अप्रैल से लेकर तेईस अप्रैल तक चलेगा। इंटरव्यू प्रेजेंटेशन तेरह मई में होगा और रिज़ल्ट आपको मई बाईस मई तक हो जाएगा और जून जुलाई से आपका सेशन शुरू हो जाएगा। सबमिशन एप्लीकेशन फॉर्म आपको University की वेबसाइट पर जाके आप सबमिशन कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट डेट आप देख लीजिए। फेलोशिप भी यहाँ पे आपको दिया जाएगा। यहाँ पर भी exempted candidate will not get non NET fellowship. यहाँ पर नॉन नेट फेलोशिप नहीं मिलेगा, ये बात जान लीजिए। अगर आपके पास फेलोशिप है तो आपको फेलोशिप मिलेगा, यहाँ पर लिख दिया गया है, ये बात को ध्यान रखिए। विदाउट फेलोशिप आपको PhD करना चाहते हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए लिख दिया गया है, wait we rate rate exempted category candidate will not get non net fellowship. The fellowship privilege for the scholar involved in the access of interdisciplinary on record may be the may not be extended. ये बात देख लीजिएगा। तो रिजल्ट आपको वेबसाइट पर दे दिया जाएगा यहाँ पे। और annexure list of research supervisor का एनओसी आपको सुपर PhD रेगुलेशन को ये सब दिया गया है, वेबसाइट पे अवेलेबल है, तो जाके यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये रहा PhD से रिलेटेड सेंट्रल University में। तो आप अगर आप इंटरेस्टेड है और जेआरएफ वगैरह है तो आप यहाँ पे अप्लाई कीजिए, नहीं तो क्या फेलोशिप नहीं मिलेगा। विदाउट फेलोशिप अगर PhD करना चाहते हैं तो आपको देख लीजिएगा, लेकिन मैं सलाह नहीं दूंगा। अगर नेट जेआरएफ है, नेट है तो आप कहीं जहाँ पे फेलोशिप अवेलेबल है वहीं पे अप्लाई कीजिएगा तो बेहतर रहेगा, क्योंकि विदाउट फाइनेंशियल सपोर्ट PhD करना कठिन होता है, वास्ट होता है। तो आप देख लीजिए, मैं आपको इन्फॉर्म कर देता हूँ पहले। तो ये रहा PhD से रिलेटेड अपडेट। इस तरह के अपडेट अगर आप चाहते हैं PhD से तो कोई भी हर तरह के अपडेट लेके आते रहता हूँ। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक करें, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें और, और अच्छा लगा हो तो इसको शेयर करें। ये रहा PhD से फुल इन्फॉर्मेशन मेरे अनुसार। अगर इसमें कुछ कमी है, कोई समझ में नहीं आ रहा है तो आप हमें बताएं, उसका भी मैं समाधान निकाल दूंगा। तो ये फुल इन्फॉर्मेशन रहा central university of Guru Ghasidas central university के। मिलते हैं फिर एक नए नोटिफिकेशन में, एक नए वीडियो में, आप एक नए इन्फॉर्मेशन के साथ, एक नए अपडेट के साथ। तब तक आप देखते रहिए University News और इन्फॉर्मेशन से अपडेट रहते रहिए और अच्छे से तैयारी कीजिए। और मेरे तरफ से आपको मैं कहना चाहता हूं कि आप एनी how इस साल एडमिशन ले लीजिए। Thank you watching, thank you watching University News.